नमस्कार किसान भाइयों, मेरे साथियों, अतुल्य कृषि में आप सभी का स्वागत है। साथियों, जितने भी हमारे धान के खेती करने वाले किसान भाई हैं, उनकी धान की कटाई जैसे हार कंबाइन हार्वेस्टर से हम कराते हैं, उसके बाद फिर उसके पीछे पीछे देखते हैं कि पूरी पैराली जो है छूटते हुए चले जाती है। पैराली को इकट्ठा करना, लेबर से उसको इकट्ठा कराना, फिर उसको घर ले जा करके यदि किसान भाई उसको अलग अलग पर्पज़ के लिए उपयोग करते हैं, कई मशरूम की खेती कर रहे हैं, कोई उसको अपने गायों के कैटल के लिए जो है चारे के रूप में उपयोग करते हैं, खाद के लिए उपयोग करते हैं, तो उसको कटिया कराना, ये जो है वो काफ़ी लंबा प्रोसेस हो जाता है, जिसमें कि किसान भाइयों के पैसे भी ज़्यादा लगते हैं, समय भी ज़्यादा लगती है, लागत भी आ जाती है। तो इस सब चीज़ों को कम करके दिखाने वाले हैं यह मशीन, जिसके बारे में आज की हमारी यह वीडियो पूरी होने वाली है। वीडियो में तो पूरा मशीन के बारे में बात करेंगे कि यह मशीन किस तरह से काम करता है और आप लोगों को दिखाएंगे भी कि किस तरह से मशीन में काम हो रहा है। उसके साथ साथ हम इसमें बात करेंगे कि यदि कोई किसान भाई है, युवा किसान भाई है जो हमारी तरह एग्रीकल्चर में बिजनेस करना चाहते हैं या फिर मशीन लेकर के अपना खुद का व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं, तो उनके लिए काफ़ी अच्छा जो है वह अपॉर्चुनिटी निकल कर आने वाला है। इसमें हम पूरी डिटेल्स में बात करेंगे कि यदि हम इस मशीन को खरीद करके लेकर के आते हैं तो इसमें हम पर डे में कितनी आमदनी कर पाते हैं, उसके बारे में बात करेंगे। पहले आप देख पा रहे होंगे कि यह मशीन को किस तरह से चलाया जा रहा है। इसमें साथियों हमको दो ट्रैक्टर की आवश्यकता होती है और दो ट्रॉली की आवश्यकता होगी, जिसमें कि भूसा हम आसानी से भर पाएँ। उसके बाद फिर जो मशीन है उसके उसकी आवश्यकता होगी। मशीन तो वैसे साथियों यह मैन्युफैक्चर जो है पंजाब में की जाती है, लेकिन हम इसको छत्तीसगढ़ में लेकर के आए हुए हैं और यह मशीन आप यहाँ पर चलते हुए देख पा रहे हैं। यह मशीन जो है साथियों यह चलता है हाइड्रोलिक से कनेक्ट होता है, जो कि उसको थोड़ा सा लिफ्ट विफ्ट करने में काम आता है। और दूसरा जो है वो मेन हमारा जो चलता है वो पीटीओ सॉफ्ट से चलता है। तो पीटीओ सॉफ्ट में से मशीन जो है पूरा चलता है। तो इसके लिए जो कैपेबल जो ट्रैक्टर होता है, जो कि क्षमता चाहिए इसमें जो है 45 से 60 एचपी के क्षमता वाली जो हमारी ट्रैक्टर होती है उसके लिए काफ़ी बेहतर निकल कर आता है। और दूसरा ट्रैक्टर जो होता है वह तो एक जगह से दूसरे जगह जो हमारा भूसा जो भरा जाएगा पूरी, जब उसकी सफाई हो जाएगी उसको दूसरे जगह जो हमारा घर होगा वहाँ तक छोड़ने का काम करेगा। तो इस तरह से इसमें दो ट्रॉली और दो ट्रैक्टर की बात हो गई और ये मशीन हो गया। जैसे कि आप मेरे पीछे इसको देख पा रहे हैं चलते हुए, पहले नंबर पर जो है ट्रैक्टर हमारा है, उसके पीछे जो है वह मशीन है, मशीन के पीछे ट्रॉली है। तो जो ट्रैक्टर जो है वह और मशीन जो है वो पीटीओ से सॉफ्टवेयर से कनेक्ट है और उसके बाद फिर ये हाइड्रोलिक से कनेक्ट है। तो इस तरह से ये कनेक्ट हो जाता है। उसके बाद फिर यह मशीन जो है वह ट्रैक्टर से कनेक्ट होता है। ये जब ट्रॉली इसमें भर जाएगी, जब ये पूरा मशीन चलेगा और ये जो पूरा सफाई हो जाएगा, उसके बाद फिर ये भर जाएगा, तो फिर हम इस ट्रॉली को चेंज कर लेंगे। तो इस तरह से इसमें काम हो रहा है। और इसका जब ऑपरेटिंग को आप देखेंगे, यह जो है पूरा कंबाइंड हार्वेस्टर जिस तरह से हमारे धान की कटाई करते हुए चला जाता है, उसी तरह से यह पूरे हमारी जो धान जो कंबाइंड हार्वेस्टर के द्वारा बिखराई गई है उसको ये काफ़ी अच्छे तरीके से साफ़ करते हुए चला जा रहा है। तो इस तरह से यह मशीन पूरी काफ़ी सफाई से काम करता है और काफ़ी कम समय में काम करता है। अब हम इसके बिज़नेस के बारे में बात कर लेते हैं कि इसमें बिज़नेस जो हम यदि करना चाहते हैं तो यह किस तरह से किया जा सकता है और कितने इसमें खर्च आ जाएंगे हमारे और कितनी इसमें हम प्रॉफिट ले पाएंगे। सबसे पहले मशीन का लागत जो बात करें, यह जो है वह तीन लाख पैंतीस हज़ार की यह मशीन आने वाली है, ऊपर नीचे हो सकता है, यह मशीन की कॉस्ट हो गई। इसको चलाने के लिए जो है हमको 45 एचपी से 60 एचपी के ट्रैक्टर की आवश्यकता होती है। तो जो कि हमारे किसान भाइयों के पास ट्रैक्टर तो होता ही है, तो ट्रैक्टर की बात करें तो इसमें हम फ्यूल कंजप्शन के बारे में बात कर लेते हैं कि आखिरकार इसमें हमको डीजल की खपत कितनी हो जाती है। तो हम इसमें प्रति एकड़ को लेकर के चलेंगे ताकि हमको इसमें समझ आए कि किस तरह से इसमें खर्च आ जाता है। एक घंटे में हमारा जो ट्रैक्टर होगा, हमारा जो रोटोवेटर हमारा चलता है, उसी की तरह इसमें फ्यूल कंजप्शन है, डीजल की खपत होती है, जिसमें कि साढ़े छः लीटर से सात लीटर की खपत आ जाती है। तो यदि हम इसमें एक एकड़ में डेढ़ घंटे लगते हैं, जिसमें कि हमारी तीन ट्रॉली जो होती है वह भूसा लगभग इसमें भरकर आ जाता है। तो यदि ये सब चीज़ों को हम कॉस्ट करें तो एक हज़ार रुपये हमारा इसमें जो है डीजल का खपत एवरेज लेकर के चलते हैं, थोड़ा मैक्सिमम ही लेकर के चल रहे हैं। आप जैसे कैलकुलेट करेंगे तो सात आठ सौ नौ सौ रुपये का इसमें डीजल का खपत आ रहा है। तो ये तो हो गई डीजल की बात। अब इसमें हम ढाई ढाई सौ रुपये हमारे जो दो पर्सन लगने वाले जो कि ट्रैक्टर चलाएंगे प्रति एकड़ के हिसाब से लेकर के चल रहे हैं, दिन भर का तो अलग हो निकल जाएगा, तो ढाई ढाई सौ उनका मान लेते हैं। तो इस तरह से पंद्रह सौ रुपये हमारा टोटल कॉस्ट इसमें निकल कर आने वाला है। अब इसको चलाने का ऑपरेशन हम किसान भाई से कितना लेंगे, कितना इसमें जो ट्रॉली के हिसाब से लेंगे, एकड़ के हिसाब से लेंगे, उसको बात कर लेते हैं। हमारे यहाँ जो है ट्रॉली के हिसाब से चल रहा है, जिसमें कि अट्ठारह सौ रुपये एक ट्रॉली का लेते हैं और एक एकड़ को पूरा साफ करने में तीन ट्रॉली हमारी निकल जाती है। तो तीन ट्रॉली का बात करें तो ये हमारा अट्ठारह सौ गुणी तीन तो चौवन सौ रुपये हम जो है किसान भाई से चार्ज इसमें लेने वाले हैं। तो उसमें से हम यदि पंद्रह सौ रुपये चौदह सौ रुपये माइनस कर देते हैं तो इसमें हम आराम से साढ़े तीन हज़ार से लेकर के चार हज़ार रुपये की इसमें हम आमदनी करने वाले हैं प्रति एकड़ में लेकर के। यदि हम इसमें पूरे दिन में चार से पाँच एकड़ भी कवर कर लेते हैं साथियों, तो हम इसमें आराम से पंद्रह से बीस हज़ार रुपये की आमदनी कर सकते हैं। तो साथियों, इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो हम आप लोगों के लिए लेकर के आते हैं, जिसमें हम किसान भाइयों के अलग-अलग मशीनों को दिखाते हैं। यदि आप लोगों के मन में और कोई सवाल है तो आप नीचे कमेंट कीजिए। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और साथ ही अन्य किसान भाइयों के साथ शेयर जरूर करें जो कि धान की खेती अधिकतर मात्रा में करते हैं, जिनके एरिया में धान की खेती होती है और धान की खेती को लेकर के इसमें बिजनेस करना चाहते हैं, उनके लिए काफ़ी बेहतर होने वाला है। तो अन्य किसान भाइयों के साथ शेयर जरूर करें। जल्दी मिलते हैं इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।